फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि कैसे हम बच्चे को छोटी ई और बड़ी ई की मात्रा के बारे में सिखा सकते हैं। देखिए कैसे मैंने अपने बच्चों को समझाया है छोटी ई और बड़ी ee ki Matra के बारे में। क्या सिंपल स्टेप्स होते हैं कोई भी मात्रा बच्चे को इंट्रोड्यूस करवाने के लिए, आपने वो समझना है बेसिकली। और जिस दिन आप ये स्टेप्स समझ जाएंगे ना, आप बिल्कुल अपने बच्चे को ईजिली समझा पाएंगे। सबसे पहले तो देखिए क्या होता है, सबसे पहले हमें बताना है कैसी दिखती है। जी हाँ, सबसे पहले बच्चे को यही हमें समझाना पड़ता है कि बेटा कैसी दिखती है, क्योंकि बच्चों को ई तो एक जैसी लगती है बट मात्रा जब लगती है ना तो बच्चे थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपने सबसे पहले बच्चे को इस तरीके के वर्ड लिखने को दे देने हैं और बताना है कि बताओ इसमें छोटी ई की मात्रा किधर है और बड़ी ई की मात्रा किधर है। तो आपका बच्चा आपको अंडरलाइन करके बता पाएगा कि मम्मा ये देखो ये छोटी ई की मात्रा है और ये देखो ये बड़ी ई की मात्रा है। इससे क्या होता है, इससे बच्चे को जब लिखना होता है ना तब उसके दिमाग में कोई कन्फ्यूजन नहीं रहती है। तो ये तो हो गई भाई सबसे पहले रिकग्नाइज़ कराने की बात। अब जब हम बच्चे को पढ़ने के लिए देंगे तो हम बच्चे को छोटे वर्ड्स पहले देंगे। छोटी ई की मात्रा की जो साउंड होती है वो छोटी होती है और बड़ी ee ki Matra की साउंड होती है वो बड़ी होती है। कवि लिख, कवि लिख, जीत, खीर, वीर। देखा आपने, व में बड़ी ई की मात्रा लगी है तो व में ई की मात्रा बड़ी सुनाई देगी आपको। खीर, वीर, जीत, कील, गिर, कवि, लिख। जब छोटे वर्ड्स आपका बच्चा पढ़ने लग जाए क्लियर, पहले तो आपने अपनी आवाज़ को करना है खीर, वीर, जीत, कील। पहले आपने अपने आवाज़ को क्लियर करना है तब बच्चे को पढ़ाना शुरू करना है। किताब, किताब, साइकिल, साइकिल, इस तरीके से। तो पहले हम बच्चे को सिखाएंगे पहचानना, फिर हम उसे बुक रीड करना सिखाएंगे, छोटे वर्ड्स फिर बड़े वर्ड्स। इसके बाद हम बच्चे को जो सिखाते हैं ना वो होता है मात्रा लगाना। जी हाँ, मात्रा लगाना जो बोला जाता है ना 12 खड़ी, वो यही होती है। वो बेसिकली मात्रा लगाना सिखाया जाता है। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं कुछ अक्षर, अब इसमें मैं अपने बच्चों को बोलूँगी इसमें छोटी ई की मात्रा लगाओ और इसमें बड़ी ई की मात्रा भी लगाओ। तो जैसे यहाँ पे छोटी ई की मात्रा लगाई है की, गी, मी, री, ती, तो ये हो गई छोटी ई की मात्रा। इस तरीके से आपने छोटे छोटे राइमिंग वर्ड्स जो होते हैं ना इंग्लिश में, वैसे ही हिंदी में मिलते जुलते शब्द पढ़ने को देने हैं बच्चे को। मिल, दिल, किला, मिला, इस तरीके से छोटे छोटे वो देने हैं आपने। और इस तरीके से प्रैक्टिस के लिए आपने बच्चे को ज़रूर देना है कि बेटा अब इसमें मात्रा लगाओ, छोटी की मात्रा लगाओ, बड़ी की मात्रा लगाओ, या जो भी मात्रा आप उसे पढ़ा रहे हैं आ की मात्रा लगाओ। इस तरीके से आपने उसे देना है। अब आते हैं बड़ी e ki Matra पे। बड़ी ee ki Matra लगती है इस तरफ से, तो अब मैं फिर से बच्चे को दूंगी और बोलूँगी चलो अब इसमें बड़ी ee ki Matra लगा के दिखाओ। की, गी, मी, री, ती। तो इस तरीके से बच्चे की साउंड खुद ब खुद क्लियर हो जाएगी। अब ये जो ट्रिक मैंने आजमाई है ना, वो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ। देखिए, मैंने कुछ ऐसे वर्ड्स ढूंढे थे जिसमें छोटी ई की मात्रा लगती है तो भी एक मीनिंगफुल वर्ड बनता है और बड़ी ई की मात्रा लगती है तो भी एक मीनिंगफुल वर्ड बनता है। तो ये बच्चा खेल खेल में मात्राओं को क्लियर कर लेता है। गति, गीत, गति मतलब होता है स्पीड, गति, गीत, पिता, पीता। आप भी कई सारे वर्ड्स ऐसे होते हैं, ढूंढ सकते हैं आप और ढूंढ के अपने बच्चे को क्लियर कीजिए। दिन, दीन, दिन हम सूरज दिखा के बोल सकते हैं, देखो दिन। और दीन होता है जैसे कोई गरीब होता है उसे हम बोलते हैं दीन। झिलमिल, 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 झिलमिल होते हैं ना तारे, झिलमिल। झील, झील मतलब हो गई लेक। आप भी अपने बच्चों को इस तरीके के कई सारे शब्द ढूंढ के दे सकते हैं और बच्चे को क्लियर कर सकते हैं दोनों मात्राएं। ये होते हैं बेसिक स्टेप्स बच्चों को मात्रा इंट्रोड्यूस करवाने के। आप कौन सी मात्रा के बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं, कैसे सिखाएं, कैसे ना सिखाएं, क्या बातें फॉलो करें ताकि बच्चा ईजिली सीख जाए, कौन सी मात्रा के बारे में आप जानना चाहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगी। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो अगर आपके लिए यूज़फुल रहा है तो आप इसे लाइक ज़रूर करेंगे, शेयर ज़रूर करेंगे। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करे बिना कहीं नहीं जाएंगे। Thank you, thanks for watching.